कृष्णा माता जी।
हरे कृष्णा, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के हमारे अध्याय में, अध्याय नौ। ठीक है, इसका नाम है राजगुह्य योग, परम गुह्य ज्ञान। बहुत ही टॉप सीक्रेट चैप्टर है, बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। राजगुह्य योग या परम गुह्य ज्ञान। गुह्य का मीनिंग क्या होता है? टॉप सीक्रेट। तो ये वो टॉप सीक्रेट नॉलेज है, ये टॉप सीक्रेट इंफॉर्मेशन है जो भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को दे रहे हैं, यानी कि अर्जुन के माध्यम से भगवान श्री कृष्ण हमें दे रहे हैं। तो अगर हम भगवत गीता में जो हमारे भक्ति के चैप्टर्स हैं उनको अगर हम भगवत गीता का सार कहते हैं, तो उन भगवत गीता में ये जो नाइन्थ चैप्टर आता है ना, इसको भगवत गीता के उस भक्ति के चैप्टर्स का भी सार कहा जाता है। बहुत ही सुंदर ये अध्याय चल रहे हैं और इन अध्याय में सबसे इम्पोर्टेंट जो इन्फॉर्मेशन है वो भगवान अर्जुन को देने वाले हैं। जैसा कि चैप्टर नंबर सेवन में भगवान ने अर्जुन को बताया कि वो कौन है, कहाँ रहते हैं, उनकी शक्तियां कैसे प्रेजेंट होती हैं, हमसे कैसे कनेक्ट होते हैं। फिर नेक्स्ट चैप्टर में जो हमने कल पढ़ा था, भगवान ने बताया कि अंत समय में व्यक्ति कैसे भगवान को याद कर सकता है, उसके लिए जीवन भर प्रयास कैसे करना चाहिए, और अगर भगवान को याद करते हैं तो उसके लिए गति क्या होती है, और अगर भगवान को याद नहीं करते तो उनकी गति क्या होती है। ये सब भगवान ने चीजें रिवील करी लास्ट चैप्टर में। अभी भगवान इस अध्याय में हमें बहुत सुंदर ज्ञान देने वाले हैं अर्जुन को, और ये कह रहे हैं कि परम गुह्य है, ये टॉप सीक्रेट है, इसके बारे में अभी तक चर्चा भगवान ने नहीं करी है और भगवान का बहुत विशेष ज्ञान है। तो चलिए जानने का प्रयास करते हैं कि यहाँ आज भगवान हमें क्या बताने वाले हैं। दिन पर दिन जितना हम भगवत गीता में आगे बढ़ते जा रहे हैं, सुंदर सुंदर संदेश भगवत गीता के हमारे पास आ रहे हैं। तो भगवान का ये नेक्स्ट संदेश क्या है, इसको समझने का प्रयास करेंगे। हरे कृष्णा। तो भगवान स्वयं ये चैप्टर शुरू कर रहे हैं। श्री भगवान उवाच इदम तु ते गुह्यतमं प्रवक्ष्यामि सूयवे ज्ञानम विज्ञानम सहितम यज्ञात्वा मोक्षसे शुभात्। श्री भगवान ने कहा, हे अर्जुन, चूंकि तुम मुझसे कभी भी ईर्ष्या नहीं करते, इसलिए मैं तुमसे ये परम गुह्य तथा अनुगुह्य ज्ञा, गुह्य ज्ञान तथा अनुभूति बतलाऊंगा, जिसे सुनकर या जानकर तुम मेरे संसार, तुम संसार के सारे क्लेशों से मुक्त हो जाओगे। तो इम्पोर्टेंट क्या है? इम्पोर्टेंट है भगवान क्या कह रहे हैं कि क्योंकि तुम मुझसे ईर्ष्या नहीं करते, हम्म, इसलिए भगवान क्या करने वाले हैं, अर्जुन को अपना टॉप सीक्रेट जो इंफॉर्मेशन है या मैसेज है वो देने वाले हैं। तो अर्जुन भगवान से कभी भी ईर्ष्या नहीं करता। तो पॉइंट क्या है? पॉइंट यहाँ ये है कि जो भगवान से प्रेम करते हैं, ईर्ष्या नहीं करते मतलब भगवान से प्रेम करते हैं। तो जो लोग भगवान से प्रेम करते हैं उनके लिए ये संदेश है और ये ज्ञान है, जो भगवान से प्रेम करते हैं। जो क्योंकि भगवान से ईर्ष्या करने वाले लोग ना भगवान को कभी भी जान नहीं पाते। तो जो भगवान से प्रेम करते हैं उनको ही भगवान के प्रेम संदेश समझ में आते हैं और वो उसे समझ सकते हैं। इस प्रथम श्लोक का विशिष्ट महत्व है।
इदम ज्ञानम, यानी कि यह ज्ञान शब्द शुद्ध भक्ति का द्योतक है, जो नौ प्रकार की होती है। भाई भक्ति जो होती है उसको नौ प्रकार से समझा या करा जा सकता है। कौन कौन से हैं वो नौ प्रकार? श्रवणम, कीर्तनम, स्मरणम, पाद सेवनम, अर्चनम, वंदनम, दास्यम, साख्यम, आत्म निवेदनम। भक्ति के नौ तत्वों का अभ्यास करने से मनुष्य आध्यात्मिक चेतना अथवा कृष्ण भावना अमृत तक उठ पाता है। तो कोई एक स्टेप अगर हम फॉलो कर लेते हैं, केवल जैसे इस समय आप श्रवण कर रहे हैं, है ना, अभी माता जी ने कीर्तन करा था तो हम कीर्तन करते हैं, जब आप लोग जपा करते हैं तो वो स्मरण होता है, है ना। जैसे श्रीमती जैसे लक्ष्मी देवी जी जो हैं वो भगवान के चरणों की सेवा करते हैं तो पाद सेवनम हो गया। जैसे एक भक्त भगवान को मंगला आरती करता है तो वो अर्चनम हो गया, ठीक है, भगवान का ध्यान वंदन हो गया या गान वंदन हो गया। दास्य भाव, जैसे हनुमान जी हैं वो भाव जो है वो क्या हो गया, दास्य हो गया। और जो साख्य भाव है जैसे कि गोप गोप गोपिकाएं हैं वो साख्य भाव हो गया। और आत्मसमर्पण क्या, कि हमने अपना सब कुछ भगवान को समर्पित कर दिया, तो उस भाव में हम भगवान की भक्ति करते हैं। तो भक्ति के नौ तत्वों का अभ्यास करने से मनुष्य आध्यात्मिक चेतना में कृष्ण भावनामृत तक उठ पाता है। यानी कि अगर आप इन नौ के नौ स्टेप्स को फॉलो करते हैं या फिर कोई एक पर्टिकुलर स्टेप को आप फॉलो करते हैं और उसे करते हुए भगवान का चिंतन करते हैं, जैसे कि हम जप कर लें, स्मरण कर लें, जैसे कि हम अर्चना कर लें, है ना, भगवान की पूजा कर लें। श्रवणम सबसे सुंदर विधि है। श्रवणम के माध्यम से आप ये देख लीजिए कितने लोगों को लाभ हुआ है, कितने ज्यादा लोगों को लाभ हुआ है कि श्रवण यानी सुन सुन कर ही वो भगवान के धाम पहुंच गए हैं। तो इतना मतलब आप ये समझिए कि प्रहलाद महाराज ने जो भक्ति सीखी थी वो कहाँ से सीखी थी? श्रवणम से ना। वो ये समझिए माता के गर्भ से ही भक्ति सीखते आ रहे थे, तो श्रवणम का लाभ उनको हुआ है ना। तो इस प्रकार से बहुत सारे हमारे पास एग्जाम्पल्स आ जाएंगे कि उन्होंने एक टेक्निक को अपनाया और वो आगे बढ़ गए। इस श्लोक का अनुसूयवे शब्द भी अत्यंत महत्वपूर्ण है। अनुसूयवे बहुत विद्वान भी भगवत Gita के इस विषय में अशुद्ध व्याख्या करते हैं, क्योंकि वे कृष्ण के प्रति ईर्ष्या रखते हैं। तो अनुसूयवे का मीनिंग क्या है? ईर्ष्या ना करना, है ना, क्योंकि वो भगवान से ईर्ष्या नहीं करता था। तो जो लोग भगवान से ईर्ष्या करते हैं वो भगवान को भगवान नहीं मानते, उनकी टीकाएं जो होती हैं वो व्यर्थ होती हैं, क्योंकि भगवान से ईर्ष्या करने वाला भगवान के बारे में क्या बताएगा, कुछ भी नहीं बता सकता ना। उनके द्वारा दिया गया ज्ञान भी व्यर्थ है, कोई फायदा नहीं है। वो समझते हैं कि कृष्ण भगवान है, वो जो व्यक्ति ये समझते हैं कि कृष्ण भगवान है और शुद्ध तथा दिव्य पुरुष है, उनके लिए ये अध्याय लाभप्रद होगा। तो ये भगवत Gita उसे ही समझ में आएगी, चैप्टर उसे ही समझ में आएगा, और यहाँ से टॉप सीक्रेट नॉलेज भी वही ले पाएगा जो ये बान बात जानेगा कि भगवान जो है वो दिव्य है, वो शुद्ध है, वो परम पुरुष है, है ना, परम भोक्ता है, जो भगवान सर्वोपरि है, है ना, हम सबके पिता हैं, जो ये बात जानेगा उसको ही लाभ मिल पाएगा। ठीक है, तो भगवान से ईर्ष्या करने वाला कभी भी भगवान को नहीं जान सकता। कुछ लोग चैलेंजिंग मोड में आते हैं, है ना, और चैलेंज करते हैं, क्या कृष्ण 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 करते रहते हो तुम, क्या कृष्ण कृष्ण ने ये करा था, कृष्ण वो करा था, क्या करा था, नॉर्मल आदमी भी कर सकता है, है ना। इस तरीके से कुछ कंपैरिजन्स लेके आते हैं। क्योंकि अभी हमने जब कल पढ़ा था तो क्या पढ़ा था कि कुछ लोग जो होते हैं वो भगवान को कभी समझ में नहीं, समझ नहीं पाते। कौन होते हैं? मूढ़ा होता है ना, राधा होता है ना। तो इस तरीके के जो लोग होते हैं वो कभी भी भगवान को नहीं समझ पाते, क्योंकि वो नास्तिक होते हैं एक प्रकार से, है ना। उनको भगवान में भक्ति या प्रेम नहीं होता है। उनकी, उनका जो ज्ञान होता है, जो वो उनकी जो देखने की दृष्टि होती है वो माया के द्वारा बन जाती है। माता जी बात कर रही थी ना कि हम लोग कितना भी मतलब पूजा अर्चना करें, घर में सब कुछ होता रहता है। कुछ लोग होते हैं जो भक्ति में इंटरेस्टेड होते हैं, कुछ लोग होते हैं जो नहीं होते, उन्हें सोना होता है ना। मंगला आरती के टाइम में भी बहुत सारे लोग सोते रहते हैं, बहुत सारे लोग इन्वॉल्व होते हैं। तो वो क्या है, आपके घर में ही भगवान के नाम का जप हो रहा है, लेकिन आप भगवान के नाम का जप नहीं करना चाहते या भगवान का नाम नहीं लेना चाहते, या वो उठ के उस समय मैं कहती हूँ कि चलो ठीक है, आप मंगला में नहीं आ सकते, सर्दी हो रही है, तो जहाँ चल रहा है वहाँ एटलीस्ट उठ के आप अपने बेड पे तो बैठ सकते हैं ना, वहीं हाथ जोड़ लीजिए अगर आपको इतनी भी श्रद्धा है तो। तो भी नहीं करते, क्योंकि क्या होता है कि माया ने घेरा हुआ होता है, तो माया का बहुत प्रभाव होता है, ठीक है। अभी भगवान को टॉप सीक्रेट नॉलेज रिवील कर रहे हैं और बताने वाले हैं। उस सीक्रेट नॉलेज के बारे में जो बताएंगे भगवान, उसका थोड़ी डिटेलिंग देते हैं। क्या कहते हैं? राजविद्या राजगुह्यम पवित्रम इदम उत्तमम प्रत्यक्षावगमम धर्म्यम सुसुखम कर्तुम अव्ययम। यह सब विद्याओं का राजा है जो समस्त रहस्यों में सर्वाधिक गोपनीय है। यह परम शुद्ध है, क्योंकि यह आत्मा की प्रत्यक्ष अनुभूति कराने वाला है। अतः यह धर्म का सिद्धांत यह अविनाशी है और अनंत अत्यंत पूर्वक सुखपूर्वक संपन्न किया जाता है। तो भगवान के द्वारा दिया जाने वाला ज्ञान क्या होता है? राजविद्या होता है, विद्याओं का राजा होता है। राजगुह्यम बहुत ज्यादा सीक्रेट होता है। तो एक तरह जब एक, एक बार जब राज आ रहा है तो किस लिए आ रहा है कि वो अम, मतलब इम्पोर्टेंट है ना, वैल्यूएबल है। दूसरी तरफ जब राज आ रहा है तो इसलिए आ रहा है कि सीक्रेसी उसके अंदर है ना, है ना, वो सीक्रेट है। तो पवित्रम इदम उत्तमम, वो पवित्र भी है और उत्तम भी है, अति उत्तम है। प्रत्यक्ष आवागमम धर्म्यम, हमेशा प्रत्यक्ष अनुभव करने वाली एक चीज है, धर्म का प्रत्यक्ष अनुभव है। सुख सुसुखम कर तुम अव्ययम, सुख सुख पूर्वक संपन्न किया जाता है। तो भगवान में, भगवान के जब भी कोई ज्ञान हम लोग जानते हैं, है ना, उसके बारे में पढ़ते हैं या भगवान से हमें कोई नॉलेज मिलती है, तो वो इतना आनंददायक होता है, इतना आनंददायक होता है कि वो पूरा ही सुखपूर्वक संपन्न किया जाता है। हे परंतप, जो लोग भक्ति में श्रद्धा नहीं रखते वे मुझे प्राप्त नहीं कर पाते, अतः वे इस भौतिक जगत में जन्म मृत्यु के मार्ग पर वापस आते हैं। तो जो भगवान की भक्ति करते हैं वो श्रद्धा रखते हैं भगवान में और जन्म मृत्यु का चक्र उन्हें नहीं मिलता। जो लोग ऐसा नहीं करते वो जन्म मृत्यु के चक्र में ही फंसे रहते हैं। यह संपूर्ण अभी उसका लॉस क्या होगा, देखो जन्म मृत्यु में पड़े रहेंगे। आज मनुष्य का शरीर है, कल किसी जीव जंतु का शरीर होगा, और पता नहीं कभी दोबारा मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा भगवान की भक्ति करने का।
हम हम पता है क्या, हम यहाँ जो सब कुछ दिख रहा है ना उसे सुख मान के बैठे हैं, जबकि हमारा अपना सब कुछ छूटा हुआ है और विस्मृति ने हमारी बुद्धि पर पर्दा किया हुआ है। हम ये भूल गए हैं कि हमारा अपना सब कुछ जो घर है, हमारा अपना जो हमारा एक तरीके से परिवार है, जहाँ हमारे पिता हैं, वो सृष्टि बहुत सुंदर है। और हम यहाँ पर इस भौतिक जगत में एक भूकंप आ जाए और ये घर अभी गिर जाए, है ना, और हम भी उसमें मर जाएं, इस भौतिक सृष्टि में हम अपना ना मतलब उम, आसक्ति बना के बैठे हुए हैं। और ये आसक्ति मतलब ठीक है, भौतिक अभी जन्म हो गया है तो रहना तो पड़ेगा ना। अब हम यहाँ से सुसाइड तो करके भाग के नहीं जा सकते कि भगवान मुझे बुला लो, वो तो तरीका ही नहीं है, और वो तो हमेशा ही गलत है ना, वो that is not a good step. वो तो पर भगवान ने या कहीं पे भी किसी शास्त्र ने तो हर बार इस बात का खंडन किया है। लेकिन हम भगवान की भक्ति के द्वारा तो हम भगवान से कह सकते हैं कि भगवान मुझे वापस बुला लीजिए, अपने मेरे घर बुला लीजिए, है ना, तो हम कह सकते हैं। तो आप बोलेंगे माता जी आपको तो बस हमें भगवान के घर भेजने की बहुत जल्दी रहती है। एक्चुअली बात वो नहीं है, आप इस जन्म में है, है ना, इस शरीर में है, उसको हमें ठीक है यहाँ रहना है, यहाँ सारी चीजों को पूरा करना है, और व्यक्ति एक समय पर ही जाएगा, जब उस इस शरीर का समय पूरा हो जाएगा तब जाएगा। लेकिन उससे पहले हमें क्या सीखना है, हमें भगवान की भक्ति सीखनी है। अगर हमने उसे पूरी तरीके से नहीं सीखा तो होगा क्या कि हमें फिर से इस चक्र में आना होगा और बहुत ही ज्यादा दुखदाई हो जाएगा ये बंधन हमारे लिए। इसलिए मैं बार बार आपको याद दिलाती रहती हूँ कि इस इम्पोर्टेंट टास्क भी है हमारे जीवन में, ठीक है। तथापि मेरे द्वारा उत्पन्न सारी वस्तुएं मुझ में स्थित नहीं रहती। जरा मेरे योग ऐश्वर्य को देखो, यद्यपि मैं समस्त जीवों का पालक भरता हूँ और सर्वत्र व्याप्त हूँ, लेकिन फिर भी मैं इसमें इस सृष्टि का अंश मात्र नहीं हूँ। मैं सृष्टि का कारण स्वरूप, भगवान इस सृष्टि में व्याप्त हैं, है ना। भगवान के द्वारा ही तो सब कुछ चलाया जा रहा है। यहाँ पे आप ही देख के बताओ मुझे कि दिन निकलता है, रात होती है, ये सब कैसे हो रहा है? ये सब भगवान के द्वारा ही हो रहा है ना, भगवान ही सब चीजें कर रहे हैं। लेकिन भगवान फिर भी इस सृष्टि में रहते नहीं, मतलब व्याप्त नहीं है, इन्वॉल्व नहीं है। भगवान हमें दिखाई इन आंखों से दिखाई नहीं देते कि भगवान ये खड़े हैं, अरे भगवान ने सूरज भगवान को ऑर्डर दे दिया, सूर्य देवता को ऑर्डर दे दिया, अरे निकल गया है ना। भगवान ने बोल दिया कि बारिश को बोल दिया, इंद्र को बोल दिया कि अरे बारिश कर दो, ऐसे दिखाई नहीं दे रहे ना भगवान। भगवान तो अपने लोक में बैठे हैं, अपने धाम में बैठे हुए हैं और वहां से सारी चीजें चला रहे हैं। भगवान जिस प्रकार सर्वत्र प्रवाहन प्रबल वायु सदैव आकाश में स्थित रहती है, उसी प्रकार समस्त उत्पन्न प्राणियों में को मुझ में स्थित जानो। तो मतलब जैसे वायु सर्वत्र अवेलेबल वो है ना, मतलब ये कह लीजिए अवेलेबल या प्रेजेंट है, उसी प्रकार से भगवान भी सभी जगह प्रेजेंट है। अभी हम ये कहें कि अगर इस रूम के अंदर हवा है, हवा हमें दिखती नहीं है, बाहर हवा चल रही है, चले या ना चले हम लोग सांस ले रहे होते हैं ना, चलती ही है वायु हमेशा, है ना। तो हम ये कहेंगे कि इस रूम के अंदर वायु है या मतलब क्या कह लीजिए हवा है, तो हम कहेंगे कि आप बोलेंगे कि नहीं माता जी नहीं है, यहाँ तो नहीं है, लेकिन वो प्रेजेंट होती है ना, क्योंकि दिखेगी तो किसी को भी नहीं, डेफिनेटली आप भी यही कहेंगे यस माता जी है। तो वो दिखती नहीं है लेकिन उसका अस्तित्व होता है। सेम वही बात होती है कि भगवान यहाँ दिखते नहीं है लेकिन भगवान का अस्तित्व है और वो यहाँ प्रेजेंट करते हैं।
संपूर्ण सृष्टि, संपूर्ण विराट जगत मेरे अधीन है, ये मेरी इच्छा से उत्पन्न होता है, बारह बारह स्वतः प्रकट होता है, मेरी ही इच्छा से यह विनिष्ट होता है। तो ये जो संपूर्ण ब्रह्मांड है, भगवान का जब मन होता है तब ये सृष्टि की रचना होती है, और जब भगवान चाहते हैं तो इस सृष्टि का अंत हो जाता है। तो सब कुछ भगवान की इच्छा के अनुसार चलता है। मय्या दक्षिण प्रकृति सूयते स चराचरम हेतु नानेन कौन्तेय जगदादि परिवर्तते। हे कुंती पुत्री, ये भौतिक प्रकृति मेरी शक्तियों में से एक है और मेरी अध्यक्षता में कार्य करती है, जिसे सारे चर तथा अचर प्राणी उत्पन्न होते हैं। इससे इसके शासन में जगत बारंबार सृजित होता है, विनिष्ट होता है। तो जैसा कि हमने भगवान की शक्तियों का वर्णन करा था कि भगवान की दो प्रकार की शक्तियां होती हैं, एक भगवान की जड़ शक्ति होती है, एक चेतन या फिर पराशक्ति होती है और अपराशक्ति होती है। तो ये जो भौतिक जगत है, हमने पहले भी आपको बता सकी चुकी हूँ कि भगवान की अपराशक्ति है, यानी कि भौतिक शक्ति है, है ना। और जो जीव है वो भगवान की पराशक्ति है, है ना, यानी कि चेतन शक्ति है। तो ये दोनों शक्तियों के कॉम्बिनेशन से ये पूरा संसार चल रहा है। बार बार आता है, बार बार जाता है, बार बार आता है, बार बार जाता है, भगवान की मर्जी से ये होता है। जब भगवान चाहते हैं तब ये सृष्टि आती है। तो आवाजानंती माम मूढ़ा माम मूढ़ा मनुषिनी मनुषी तनुमाश्रिता परम भवा परम भावम जानतो मम भूत महेश्वरम। जब मैं मनुष्य के रूप में अवतरित होता हूँ तो मूर्ख मेरा उपहास करते हैं, वे मुझ परमेश्वर के दिव्य स्वभाव को नहीं जानते। क्या कहते हैं? अरे ये गाय चराने वाला व्यक्ति, ये भगवान, पागल हो तुम, ऐसे काम तो हम भी कर सकते हैं। क्या हो गया, वो चार गायें लेके आ गया तो नौ लाख गायें लेके आ गया तो क्या हो गया। <clears throat> नौ लाख गायें हैं उनके पास इसलिए ले आए, हमारे पास भी हुआ करती थी, मेरे दादाजी के पास भी इतनी गायें थी, मेरे उनके दादाजी के पास भी इतनी गायें थी, हम बहुत बड़े राजा हुआ करते थे। अरे होंगी उसके पास इतनी गायें, है ना। एक एग्जाम्पल दे रही हूँ आपको। तो इस तरीके से छोट जैसे भगवान करते थे, अरे ये तो यहाँ बैठ के हमारे बीच में खाना खा रहे हैं, तो फिर ये कौन कौन भगवान, कैसे भगवान, ये कोई भगवान नहीं है। अरे भगवान तो इतनी मधुर मुस्कान से सबको जवाब देते थे, इन्हें कोई गुस्सा ही नहीं आता। अरे ऐसे थोड़ी ना होता है। तो मतलब वो जर्नली जो अपने बीच में भगवान को देखते थे तो मानते थे कि भगवान तो साधारण मनुष्य हैं, और वैसी ही धारणा कुछ लोगों में आज भी बनी हुई है। वो भगवान को क्या कहते हैं, वो महापुरुष थे, वो कोई भगवान नहीं थे, उन्हें अपनी प्रशंसा करानी थी इसलिए उन्होंने शास्त्र बना दिए। ऐसी स्टेटमेंट्स भी मिलती हैं। और ये कहते हैं महापुरुष थे, महापुरुष होना अच्छी बात है, जैसे कि नेता होते हैं ना, जैसे अभिनेता होते हैं, तो कुछ नेता और अभिनेता अच्छे भी होते हैं, है ना, अपने व्यक्तिगत जीवन में। तो व्यक्ति उनको उनकी अच्छाई के गुण के गुण बताने लग जाता है, तो कहता है कि हाँ वो महापुरुष थे, ठीक है, हमें मान सकते हैं, लेकिन वो भगवान नहीं थे, वो व्यक्ति थे जैसे साधारण व्यक्ति हमें, और जन्म मृत्यु का चक्र मिला था उन्हें, और इस तरीके की बातें करते हैं। वो मूर्ख होते हैं जो भगवान के इस की दिव्यता के बारे में नहीं जानते। मोघ आशा मोघ कर्मणो मोघ ज्ञान विचेतसा राक्षसीम सुरम आसुरीम च प्रकृति मोहिनी श्रता। जो लोग इस प्रकार मोहग्रस्त होते हैं वो आसुरी तथा नास्तिक विचारों के प्रति आकृष्ट रहते हैं। इस मोहग्रस्त अवस्था में उनकी मुक्ति की आशा, उनके सकाम कर्म तथा ज्ञान का अनुशीलन सभी निष्फल हो जाते हैं। मोह आशा, मुक्ति की आशा, मोह कर्मणो, है ना, सब कुछ बेकार हो जाता है, उनका ज्ञान बेकार हो जाता है, उनको कोई लाभ नहीं होता क्योंकि उन्हें कोई ज्ञान ही नहीं होता, क्योंकि वो भगवान को भगवान मानते ही नहीं है। जो व्यक्ति इस प्रैक्टिस में लगे हैं कि भगवान भगवान नहीं है, वो एग्जिस्ट नहीं करते, तो ये मान लीजिए कि पतन निश्चित है। महात्मनस्तु माम पार्थ देवीं प्रकृतिम आश्रिता भजन्ते मनसो ये मनसो ज्ञात्वा भजन्ते भजन अत्यन भजन्त्यन नयन मनसो ज्ञात्वा भूतादि दिव्य दिव्यव्ययम। हे पार्थ, मोहमुक्त महात्मा जन दैवी प्रकृति के संरक्षण में रहते हैं, वे पूर्णतया भक्ति में निमग्न रहते हैं क्योंकि वे मुझ मुझे आदि तथा अविनाशी भगवान के रूप में जानते हैं। तो जो लोग समझदार हैं वो भगवान को भगवान के रूप में जानते हैं, उन्हें महात्मा जन कहा जाता है। कौन होते हैं महात्मा जन? जो निरंतर 24 घंटे भगवान का चिंतन करते रहते हैं, उनकी इंद्रियां भगवान की सेवा में लगी रहती हैं और नित्य ही भगवान का स्मरण उनको रहता है, वो महात्मा जन कहलाते हैं। जनरली हम किसी को भी कहते हैं ना, अरे बहुत महात्मा आदमी है, है ना। महात्मा हम किसी अच्छे के लिए को मतलब क्या कहते हैं पॉइंट करने के लिए कह देते हैं, लेकिन महात्मा जन वो नहीं होते। महात्मा होते हैं कि वो नित्य ही भगवान का चिंतन करते रहते हैं, है ना, और उन्हें दैवीय संरक्षण प्राप्त होता है। तो यहाँ जो दैवीय संरक्षण मिल रहा है, स्वयं श्रीमती राधा रानी आकर उन भक्तों को संरक्षण देती हैं जो भगवान का चिंतन करते हैं। श्रीमती राधा रानी आकर खुद उनको संरक्षण देती है। एक बार की स्टोरी बताती हूँ आपको। तो एक बार राधा कुंड पे षड गोस्वामी में से एक गोस्वामी थे जो कि भगवान के नाम का जप कर रहे थे। तो वहां पर बैठकर बहुत तेज कड़ाके की धूप पड़ रही थी, इतनी कड़क धूप थी, बहुत ज्यादा धूप थी, और वो भगवान के नाम का जप कर रहे थे। तो जो श्रीमती राधा रानी थी उनको बहुत दया आई उन पर, और वो आए, शायद जीव गोस्वामी वहां पे बैठे हुए थे, तो वो आए और आ राधा रानी आई वहां पे और उन्होंने आके अपने आंचल से छाया कर दी गोस्वामी जी के ऊपर। तो वहां पर सनातन गोस्वामी थे और उन्होंने देखा, रूप गोस्वामी थे सॉरी, उन्होंने देखा कि ये मतलब श्रीमती राधा रानी से सेवा ले रहे हैं। तो उनको बहुत ही ज्यादा मतलब क्रोध आया, किन पर, जीव गोस्वामी पर बहुत क्रोध आया। और उन्होंने क्रोध मतलब उनको फिर बाद में बोला कि हम भगवान को सेवा या फिर श्रीमती राधा रानी को सेवा दे सकते हैं, हम उनसे सेवा ले नहीं सकते। वो उनका प्रेम था कि वो क्या कहते हैं सेवा, मतलब उनको ये कह लीजिए कि संरक्षण देने के लिए आई थी, लेकिन हमें भगवान से, हमें भगवान को सेवा करनी चाहिए, भगवान की सेवा लेनी नहीं चाहिए, है ना। तो ये एक एग्जाम्पल मैंने आपको दिया कि श्रीमती राधा रानी खुद आ जाती हैं उन भक्तों का संरक्षण करने के लिए जो भगवान के नाम का जप करते हैं। तो ये बहुत ही ज्यादा बड़ी बात है। हम कहते हैं ना हमारी रक्षा कौन करेगा, अरे भगवान भी करेंगे, और राधा रानी तो स्वयं जो भगवान की आह्लादिनी शक्ति हैं वो तो स्वयं ही हमारी सेवा करने के लिए आ जाएंगी। वो इतनी मतलब ये कह लीजिए दयालु हैं कि अगर हम राधा राधा बोलते हैं तो मतलब क्या हो जाता है कि उनके लिए अपमान हो जाता है। हमें ऐसे बोलना नहीं चाहिए बिल्कुल भी, है ना। हमें उनको मतलब क्योंकि वो भगवान की आह्लादिनी शक्ति हैं और भगवान को परम प्रिय है, तो हमको हमें उनका नाम भी बहुत रिस्पेक्ट के साथ लेना चाहिए, है ना। और जो आप हरे कृष्ण महामंत्र बोलते हो ना, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, इस हरे कृष्ण में श्रीमती राधा रानी का जो नाम है वो हरे नाम भगवान के नाम से पहले आता है। तो जैसे कभी हमें लगता है कि हम तो कृष्ण और राम के नाम का जप कर रहे हैं, तो एक्चुअली वहां पे हम श्रीमती राधा रानी को भी याद कर रहे होते हैं, तो भगवान की शक्ति को भी हम वहां पे जप कर रहे होते हैं, उनको भी नमन कर रहे होते हैं। तो बहुत ही अद्भुत है भगवान की शक्ति और बहुत ही अद्भुत है श्रीमती राधा रानी, और हमें बहुत ही ज्यादा प्रेम देती है। सततम कीर्तयन्तो माम यश यत यश्चंद्र दृढ़व्रतान नमस्य तंश्चय तंश्च माम भक्तया नित्य युक्ता उपासते। हे मा, ये महात्मा मेरी महिमा का कीर्तन करते हुए दृढ़ संकल्प के साथ प्रयास करते हुए मुझे नमस्कार करते हुए भक्ति में निरंतर मेरी पूजा करते हैं। तो जो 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 महात्मा होते हैं वो नित्य भगवान का चिंतन और कीर्तन करते रहते हैं और भगवान की सेवा में लगे रहते हैं। श्रील प्रभुपाद जी उनको आप ये देखिए पूरा जीवन समर्पित कर दिया भगवान की सेवा में, और उन सबके लिए कितना महान कार्य करा श्रील प्रभुपाद जी ने कि हमें इस प्लेटफॉर्म को दे दिया कि हम धीरे धीरे चलकर भगवान की भक्ति और सुंदर प्रेम को प्राप्त कर सकें। तो बहुत बहुत धन्यवाद श्रील प्रभुपाद जी का। पितामहस्य जगतो माता धाता पितामह वेद पवित्रम ओमकारम ऋग साम यजुरेव च। इस ब्रह्मांड का पिता माता आश्रय पितामह हूँ मैं, यानी मैं इस ब्रह्मांड का पिता माता आश्रय तथा पितामह हूँ। मैं ज्ञान यानी जानने योग्य हूँ, शुद्धि करता यानी ओमकार हूँ, और मैं ऋग्वेद सामवेद का यजुर्वेद भी हूँ। तो भगवान यहाँ बता रहे हैं कि मैं ही इस ब्रह्मांड का माता पिता हूँ और पितामह हूँ और आश्रय हूँ। तो हम जो इस जगत में अपने संबंध लेके बैठे हैं, ये भौतिक संबंध है। एक्चुअल संबंध जो हमारा है वो हमारे भगवान के साथ है। वही हमारी माता है, वही हमारे पिता हैं, क्योंकि हम उनके अंश हैं। वही शुद्धि करता है, वही सारे वेद हैं, क्योंकि वो ही ज्ञान देने वाले हैं। ज्ञान शुरू कहाँ से होता है? श्री कृष्ण से। भगवत गीता कहाँ से आई? श्री कृष्ण से। वेद कहाँ से आए? श्री कृष्ण से। तो भगवान ने ही हमें ज्ञान दिया है ना, उन्होंने ही हमें सृष्टि भी दी, उन्होंने हमें ज्ञान दिया, क्योंकि हमारी इच्छा थी और हम भटके ना, इसलिए ज्ञान का भगवान ने हमें माध्यम दे दिया ताकि हम भगवान को प्राप्त कर पाए। मैं लक्ष्य पालन करता, स्वामी, साक्षी, धाम, शरण स्थली तथा अत्यंत प्रिय मित्र हूँ। कितना सुंदर है ना, भगवान करते हैं मैं ही लक्ष्य हूँ, यानी कि हमारे जीवन का लक्ष्य कौन है? श्री भगवान। वही हमें चलाने वाले हैं, पालन करने वाले हैं हमारा, वो ही हमारे स्वामी हैं। जो भी कुछ हम करते हैं, अच्छा करते हैं, गलत करते हैं, जो भी कुछ हम करते हैं वो सबके साक्षी हैं, हमारे हृदय में विराजमान है। वो ही धाम है, है ना। हम सबके लिए एक कह लीजिए कि एक होती है ना जगह जहाँ आप रेस्ट करते हो, तो वो धाम हमारे लिए भगवान है, शरण स्थली। जब हम कहीं से भी भटकते भटकते परेशान हो जाएंगे तो शरणागति कौन देगा हमें? सिर्फ भगवान देंगे। अत्यंत प्रिय मित्र है हमारे। हम कभी भी किसी भी सिचुएशन में हो तो केवल एकमात्र भगवान होते हैं जो हमें आकर हमारी हेल्प करते हैं, कोई और नहीं आता है। मैं सृष्टि का प्रलय हूँ, सब कुछ खत्म भी भगवान करते हैं, सबका आधार हूँ, हम सबका बेस भगवान है, उन्होंने ही हमें सब चीजों से जोड़ कर रखा हुआ है, वरना हम हम कैसे हैं, हम बिखरे हुए मोती की तरीके से होते हैं और हम कुछ भी मैनेज नहीं कर पाते। आश्रय भी हमारे भगवान है, अविनाशी भी है, भगवान का कभी भी अंत नहीं होता है। हे अर्जुन, मैं ही ताप प्रदान करता हूँ, वर्षा को रोकता हूँ, लाता हूँ, मैं अमृत हूँ, साक्षात मृत्यु भी मैं हूँ। आत्मा तथा पदार्थ सत और असत दोनों मुझसे ही आते हैं। तो भगवान जो जन्म देते हैं वो ही हमें मृत्यु भी देते हैं, क्योंकि इस शरीर का एक समय होता है और एक समय के बाद वो खत्म हो जाती है। तो भगवान के सिवा ये कौन हो सकता है जो हमें जन्म और मृत्यु दे रहा है, है ना? ये कोई और नहीं, स्वयं श्री भगवान है और वो ही हमें हमारी इच्छा के अनुसार इस चक्र के अंदर चलाते हैं। जो वेदों के का अध्ययन तथा सोमरस का पान करते हैं, स्वर्ग की प्राप्ति की गवेषणा करते हैं और करते हुए अप्रत्यक्ष रूप से मेरी पूजा करते हैं, वे पाप कर्म में शुद्ध होकर इंद्र के पवित्र स्वर्गिक धाम में जन्म लेते हैं, जहां वे देवताओं का सा आनंद पाते हैं। तो जो लोग क्या कर रहे हैं, वेदों का अध्ययन कर रहे हैं, है ना, तो वेदों का अध्ययन कर रहे हैं, वो भी ज्ञान अर्जित कर रहे हैं, लेकिन वो क्या कर रहे हैं, वेदों में जो ज्ञान दिया गया है वो स्वर्ग तक जाने का माध्यम बताया गया है, स्वर्ग तक जाने का रास्ता है, है ना। तो वो ऐसा करके स्वर्ग धाम तक पहुंच, स्वर्ग इंद्र के स्वर्ग लोक तक पहुंचते हैं, वहां पे सुख भोगते हैं और सुख भोगने के बाद एक समय बाद नीचे आ जाते हैं, इस पृथ्वी लोक पर आ जाते हैं। ठीक है। इस प्रकार उपासक, जब वे उपासक विस्तृत स्वर्गिक इंद्र सुख को भोग लेते हैं तो पुण्य कर्म के फल क्षीण हो जाने पर मृत्यु लोक में पुनः लौट आते हैं। वही बात जो मैंने आपको बताई। इस प्रकार जो तीनों वेदों के सिद्धांत में दृढ़ रहकर इंद्रिय सुख की गवेषणा करते हैं, उन्हें जन्म मृत्यु का चक्र ही मिल पाता है। तो जो लोग वेद पढ़ते हैं, वेद पढ़ना गलत नहीं है, लेकिन केवल वेद को ही आधार मानकर चलते हैं और उसके आगे भगवान की महिमा का कोई भी गान नहीं करते या भगवान में कोई इंटरेस्ट नहीं लेते। वेद में क्या बताया गया कि हमें जीवन में रहते हुए कर्म कांड मतलब कर्म चीजों को कैसे करना चाहिए, हमारे कर्तव्य क्या हैं या कैसे का, कैसे कार्य करना चाहिए संसारिक रूप से, वो चीजें हमें बताई गई हैं। वो ज्ञान भगवान ने हमें दिया था। भगवान की भक्ति कैसे करनी है इसके लिए तो भगवान ने और सुंदर ग्रंथ दिए थे। तो मनुष्य को इस संसार में रह के कैसे कार्य करना है वो वहां बताया गया है। भगवान की भक्ति कैसे करनी है वो भगवत गीता हमें बताती है, भागवत हमें बताती है। तो हम क्या करते हैं कि हम वो पढ़ लेते हैं और उसके आगे का हम कोई इन्फॉर्मेशन लेते ही नहीं है। कुछ लोग तो वो भी नहीं पढ़ते हैं, है ना। कोई लोग चार ग्रंथ भी नहीं पढ़ते हैं, चारों वेद पढ़े हुए भी नहीं होते हैं। तो क्या होता है कि क्योंकि वो हमारे लिए अभी अगर आप कृष्ण भावनामृत में है तो आपको उसे पढ़ने की आवश्यकता भी नहीं है, है ना, क्योंकि वो हमारे लिए नहीं है। लेकिन जो कुछ नहीं कर रहे वो वेद पढ़ लेते हैं, है ना। तो वो वेद पढ़ते हैं तो वो उतने तक ही अटक जाते हैं, उसके आगे जाते नहीं है। अगर जो लोग ऐसा करते हैं तो होगा क्या, रिजल्ट ये होता है कि वो पुण्य कर्म तो कर रहे हैं, उन्होंने अच्छा ज्ञान ले लिया क्योंकि वेद भी भगवान से आए थे, लेकिन आधी इन्फॉर्मेशन लेके बैठ गए और भगवान की प्राप्ति कैसे करनी है इस बात को समझ ही नहीं पाए। तो क्या होता है, जायंट व्हील होता है ना, बच्चे झूला झूलते हैं जिसमें हम ना, तो क्या होता है एक पॉइंट से शुरू होता है और उसी पॉइंट पे आगे आ जाता है, तो घूमता रहता है, घूमता रहता है। ऐसे ही चक्र हमारे जीवन का घूमता रहता है, घूमता रहता है। जिस रास्ते से जाते हैं भटकते हुए उसी रास्ते पर वापस आ जाते हैं। किंतु जो लोग अनन्य भाव से मेरे दिव्य स्वरूप का ध्यान करते हुए निरंतर मेरी पूजा करते हैं, उनकी जो भी आवश्यकताएं होती हैं मैं उन्हें पूरा करता हूँ, जो उनके पास है मैं उसकी रक्षा करता हूँ। इतना बड़ा प्रॉमिस भगवान दे रहे हैं हमें, और इससे ज्यादा हमें क्या चाहिए कि भगवान बोल रहे हैं कि जो भी कुछ उनके पास है, उनकी आवश्यकताएं जो है मैं उन्हें पूरा करता हूँ, और जो उनके पास है उनकी रक्षा करता हूँ। तो हमें जो भगवान ने दिया है, अपना प्रेम, हमारा अपना ज्ञान है ना, सही मार्ग पर चलने का जो भगवान ने हमें अपनी भक्ति दी है उसकी रक्षा करते हैं, और जो हमारी इच्छाएं हैं, हमारी आवश्यकता है उसको पूरा करते हैं ना। भगवान से प्रेम करना हमारी इच्छा है, हमारी आवश्यकता है, उसको भगवान पूरा भी करते हैं। उस प्रेम को प्राप्त करने के लिए जो भी चीजों की हमें आवश्यकता है वो भी भगवान देते हैं। क्योंकि भक्त जो है अगर कष्ट में रहेगा तो भक्ति कैसे करे, तो कहेगा तो भगवान उसके जो कष्ट हैं उनका भी निवारण करते हैं। भगवान उसे वो चेतना देते हैं कि वो कष्टों में भी आनंद का अनुभव कर पाए। तो बहुत ही सुंदर है ये संदेश। हे कुंती पुत्र, जो लोग अनन्य दे, अन्य देवताओं के भक्त हैं और उनकी श्रद्धापूर्वक पूजा करते हैं, वास्तव में वो मेरी पूजा करते हैं, किंतु वे त्रुटिपूर्ण ढंग से करते हैं। ये अपे अन्य देवता भक्तया यजन्ते श्रद्धान्विता तो अपि मामेव कौन्तेय यतन यजंत अत्यंत विधि यजंत अविधि पूर्वकम। तो अविधि पूर्वक पूजा करते हैं, यानी कि वो गलत ढंग से पूजा करते हैं। किनकी? भगवान की। देवी देवताओं की पूजा भी भगवान की पूजा हो सकती है, लेकिन अविधि पूर्वक गलत ढंग से है। भगवान की पूजा में देवी देवता संतुष्ट हो जाते हैं, लेकिन देवी देवताओं की पूजा में भगवान की पूजा मानना ये गलत तरीका है। यान्ति देवन देवव्रता देवान पितृ यान्ति पितृव्रता भूतानि यजन्ति भूतेज्या यान्ति माधाजीनो अपि माम।
जो देवताओं के पूजा देवताओं की पूजा करते हैं वे देवताओं के बीच जन्म लेते हैं, जो पितरों की पूजा करते हैं वो पितरों के पास जाते हैं, और जो भूत प्रेतों की उपासना करते हैं वो उन्हीं के बीच में जन्म लेते हैं, और जो मेरी पूजा करते हैं वो मेरे नित्य धाम यानी मेरे साथ निवास करते हैं। तो भगवान की पूजा करने वाले भगवान के धाम जाते हैं, बाकी लोगों की पूजा करने वाले उनके धाम में जाते हैं। अभी डिसाइड कर लीजिए आपको किनके धाम में जाना है। बाकी सब जगह से जन्म मृत्यु का चक्र मिलेगा। और ये भूतलोक में अगर जाने की इच्छा हो तो वैसे सोच लीजिए भूत प्रेतों की पूजा कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोग, आप लोग नहीं करते मैं मुझे पता है, लेकिन बहुत सारे लोग भूत प्रेतों की पूजा करते हैं ना। ये काम सिद्ध हो जाए, वो सिद्ध हो जाए, मैं ये तंत्र मंत्र करा दूं, वो करा दूं, ये सब चीजों में लगे रहते हैं ना। तो ये सब बहुत गलत है। पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो भक्त्या प्रयच्छति तदम भक्तियुपन युपहत्रम श्रानामी प्रयत्न आत्मना। यदि कोई प्रेम तथा भक्ति के साथ मुझ पर पत, मुझे पत्र, फूल, पुष्प, फल, जल प्रदान करता है, मैं उसे स्वीकार करता हूँ। तो भगवान क्या कह रहे हैं कि मुझे कुछ ज्यादा नहीं चाहिए, पत्रम पुष्पम फलम तोयम। अगर आप आपके अंदर भाव है और आप भाव से केवल एक पत्र यानी कि तुलसी का पत्ता, पुष्प यानी फूल, फल यानी फल, तोयम यानी जल, ये भी मुझे समर्पित कर दोगे तो मैं इसे स्वीकार कर लूंगा। भगवान को किसी भी चीज की कमी नहीं है। भगवान तो के से जैसा ज्यादा जैसा तो ऐश्वर्य किसी के पास है ही नहीं। इतने ऐश्वर्यवान व्यक्ति को हमारी चीजों की जरूरत है कि जो उन्होंने ही हमें दी है, तो उन्हें हमारी चीजों की जरूरत नहीं है। वो तो हमसे हम हम तो भगवान के साथ ना प्रेम का आदान प्रदान करते हैं। अगर हम भगवान को किसी चीज का भोग लगाते हैं तो भगवान की प्रेममयी सेवा है वो, है ना। भगवान के पास कमी नहीं है, वो तो हमें देने वाले हैं, उनसे वो हमसे क्या मांगेंगे। और आप देखो, आप जो भी भोजन की थाली भगवान को रखते हो भोग लगाने के लिए, वो एज इट इज वापस आती है, ठीक है, फिजिकल फॉर्म में तो। लेकिन अगर उसमें इंटरनली देखो तो भगवान की ब्लेसिंग्स जो होती है, भगवान की कृपा जो होती है, उनका आशीर्वाद जो होता है, वो मिलके हमें मिल जाता है ना। तो भगवान भी अगर आपने चार पूरियां भगवान के लिए रखी हैं तो एक कम नहीं करते, है ना, और ऊपर से अपनी दया और अपनी कृपा उसके ऊपर और ट्रांसफर कर देते हैं। तो भगवान हमेशा बढ़ा के देते हैं ना। तो भगवान हमेशा हमें पॉजिटिव वे में सब चीजों को बढ़ा कर देते हैं और अपना प्रेम उसके अंदर डाल कर देते हैं ताकि वो प्रसाद बन जाए और हम पा पाए। तो आप ये देखिए कि जब हम भगवान को अगर कुछ अर्पित कर रहे हैं और उसमें तो कोई लॉस ही नहीं है ना। आपको अगर ये भी टेंशन होती ना कि भगवान को हमने चार पूरियां रखी थी और लड्डू थे चार और उसमें ये था और वो था, अभी भगवान ने आधा तो खा लिया, अभी आधा ही बचा है, अब मैं क्या करूं, मेरी तो भूख भी नहीं पूरी होएगी। तो अगर ये वाली टेंशन होती तो मुझे लगता है कोई भोग ही नहीं लगाता भगवान को। लेकिन भगवान ऐसा नहीं करते हैं ना। भगवान जो है वो जितना आपने उन्हें समर्पित किया है वो एज इट इज वापस कर देते हैं।
अपनी ब्लेसिंग्स के साथ। तो जहां पर भी हो आप हमेशा भगवान को भोग अर्पित करें। कुछ नहीं है तो जल ही बनाएं, अर्पित कर दें। आपको एक नियम अपने जीवन में बनाना है कि मुझे भगवान का प्रसाद ही खाना है, ठीक है। तो आप जो भी कुछ खाते हैं, जो भी कुछ खाते हैं, मैम नॉन वेज नहीं आता है, अनियन गार्लिक नहीं आता है, जो भगवान खाते हैं वो चीजें हम भगवान को अर्पित करते हैं और भोग के रूप में उसको स्वीकार, प्रसाद के रूप में उसको स्वीकार करेंगे हम। भगवान का प्रसाद हमें मिलेगा तो हमारा शुद्धिकरण का प्रोसेस हायर हो जाएगा और हमारा मन और हमारी चेतना शुद्ध हो जाएगी। शरीर तो स्नान करने से शुद्ध होता है और मन और चेतना भगवान के प्रसाद से शुद्ध होती है। यत् करोषि यद नाशसि युज्योषि ददासि यत् यद् तप्यसि कौन्तेय तत् करोषु मदर्पणम। हे कुंती पुत्र, जो तुम जो कुछ करते हो, जो कुछ खाते हो, जो कुछ अर्पित करते हो, दान करते हो, जो भी कुछ कर तपस्या करते हो, मुझे अर्पित करते हुए करो। तो सब कुछ भगवान को कनेक्ट करके कर दोगे तो भगवान की ज्यादा से ज्यादा प्रेम प्राप्त करने का आपका मार्ग प्रशस्त हो जाएगा। क्योंकि हम भगवान को, और दान पुण्य भी अगर हम भगवान को अर्पित करते हुए करेंगे तो क्या होगा कि हम किसी भी प्रकार के बंधन में नहीं बंधेंगे, है ना। हाँ, क्योंकि दान का बंधन क्या होता है, पुण्य होता है, तो हमें पुण्य का बंधन नहीं मिलेगा, भगवान का प्रेम मिलेगा। सो हम सर्वभूतेषु नामे द्वेषसि द्वेष द्वेषो अस्ति न प्रिया ये भजंती तु मां भक्त्या मयि ते तेषु चाप्यहम। मैं न तो किसी से द्वेष करता हूँ, न ही किसी के साथ पक्षपात करता हूँ। मैं सबों के लिए संभाव हूँ, किंतु जो भक्ति पूर्वक मेरी सेवा करते हैं वह मेरा मित्र है, मुझ में स्थित रहता है और मैं उसमें स्थित रहता हूँ। तो भगवान क्या कह रहे हैं कि भगवान किसी से द्वेष, किसी से ईर्ष्या कभी भी नहीं करते हैं, सबके लिए संभाव यानी बैलेंस रहते हैं। और जो भगवान को प्रेम करते हैं भगवान उनको प्रेम करते हैं और वो हमारे मित्र हैं। कितनी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन भगवान ने दे दी ना कि मैं आपका मित्र हूँ। तो भगवान को अपना मित्र बना लीजिए और उनसे प्रेम प्राप्त कीजिए। अपि चेत दुराचारो चेतसु दुराचारो भजते मम अनन्य भाग साधुरेव च मंतव्य सम्मज्ञ व्यसितो ही स। यदि कोई जघन्य से जघन्य कर्म करता है किंतु यदि वह भक्ति में रत रहता है तो उसे साधु माना जाना चाहिए, क्योंकि वह अपने संकल्प में अडिग है। तो भगवान क्या कह रहे हैं, अगर किसी ने कोई जघन्य पाप कर्म भी कर दिया है लेकिन वो भक्ति में आ गया है तो उसे साधु मान लेना चाहिए, यानी कि वो धीरे धीरे शुद्धिकरण के प्रोसेस पे आ जाएगा। उस जीव पर दया करते हुए उसे भक्ति में एक्सेप्ट कर लेना चाहिए और उसका शुद्धिकरण का प्रोसेस शुरू हो जाएगा, क्योंकि वो भगवान के शरणागत हो गया है। तो भगवान कितने दयालु हैं कि पापियों को भी शरणागति दे देते हैं, उन पर भी दया करते हैं। बहुत ही सुंदर है ये बात। क्षिप्रम भक्ति धर्मात्मा स्वच्छन्ति निगच्छति कौन्तेय प्रतिजाना ही न मे भक्त प्रणश्यति। वह तुरंत धर्मात्मा बन जाता है, स्थायी शांति को प्राप्त होता है। हे कुंती पुत्र, निडर होकर घोषणा कर दो कि मेरे भक्तों का कभी भी विनाश नहीं होता।
कितनी बड़ी बात है। हे कुंती पुत्र, निडर होकर घोषणा कर दो कि मेरे भक्तों का कभी भी विनाश नहीं होता। तो भगवान के जो भक्त हैं, भगवत Gita में भगवान ये स्वीकार कर रहे हैं कि मेरे भक्तों का कभी विनाश नहीं होता। हम कितने मूर्ख हैं कि इस बात को हम मानने के लिए तैयार नहीं होते और इधर उधर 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 भटक रहे हैं, है ना। कभी यहाँ किसी देवता के पास, कभी किसी देवता के पास। और सच बताऊं ना, ऐसे मेरे पास ना लाइव एग्जाम्पल्स भी हैं, बहुत ही मतलब पास के लोग हैं जो एक तरफ तो भगवान की पूजा कर रहे हैं और दूसरी तरफ जो मन है ना वो भटक रहा है कि मतलब यहाँ चला जाऊं, वहां चला जाऊं, वहां मेरी इच्छा पूरी हो जाए, वहां मेरी बातें कोई मान ले, कोई मेरी अर्जी स्वीकार कर ले। कभी यहाँ जा रहे हैं, कभी वहां जा रहे हैं। जगह के नाम तो मैं आपको नहीं लूंगी क्योंकि वो गलत हो जाएगा। लेकिन मतलब भगवान की भक्ति करते करते भगवान को छोड़कर चारों तरफ भटकते हैं। और भटकते भटकते जैसे कुछ लोग होते हैं ना कि भगवान की भक्ति करते हैं, गुरु नाम ले लिया, दीक्षा ले ली, सब कुछ कर लिया, उसके बाद भी कोई टेंशन आई तो चले गए पंडित जी को जन्म पत्र दिखाने के लिए। रियल घटना बता रही हूँ आपको मैं, रियल स्टोरी। तो एक भक्त थे, वो चले गए और जाके अपनी जन्म पत्री उन्होंने दिखाने की चेष्टा करी। तो क्योंकि वैष्णव को तो के तो उससे भी पता चल जाता है और व्यवहार से सब चीजों से पता चल जाता है कि वो दीक्षित है या भक्त है, कंठी धारण कर रखी थी, सब कुछ था। तो पुरोहित जी जो थे उन्हें उन्होंने जैसे भी डिस्कशन करा, उनको पता चला कि वो दीक्षित हैं। उन्होंने उनकी जन्म पत्री चेक करी और उन्होंने बोला कि आपके गुरु के पीछे तो सारे देवी देवता चलते हैं, आप कहाँ भटक रहे हो और कहाँ आप आ गए हो मुझे जन्म पत्री दिखाने के लिए। क्यों आप ये चक्र में फंसना चाहते हो? आप दीक्षित हो, आपने दीक्षा ले ली है, आप जाओ और अपने गुरु के माध्यम से भगवान को प्राप्त करो और उनकी भक्ति, सुंदर भक्ति करो, आपकी सारी परेशानियां वहीं समाप्त हो जाएंगी। आपको तो इस झंझट में पड़ना ही नहीं चाहिए, आपके गुरु के पीछे सारे देवी देवता चल रहे हैं। तो ये सत्य घटना है जो मैं आपको बता रही हूँ। और सच में मतलब एक भक्त जो गए तो इतना मतलब कितना मतलब सोचने वाली बात है कि वो भक्त को भक्त होते हुए भी, दीक्षित होते हुए भी उन्हें विश्वास नहीं हुआ। तो आप क्या कर रहे हो, अपना विश्वास कम कर रहे हो भगवान से भी और गुरु से भी। ये हमें नहीं करना चाहिए। दृढ़ विश्वास के संग हमें भगवान के भगवान की भक्ति करनी चाहिए और गुरु महाराज का मतलब आदेश का पालन करना चाहिए। अगर हम ऐसा नहीं करते, मतलब कितने मूर्खता वाली ये बात है कि अगर हम मतलब दीक्षित हुए होकर भी अगर कोई ऐसा कर रहा है तो बहुत ही मूर्खता वाली बात है। जबकि भगवान खुद ये कह रहे हैं कि मैं अपने भक्तों की रक्षा करता हूँ। तो ये समझ लेना चाहिए कि भगवान स्वयं हमारी रक्षा के लिए उपस्थित है। अगर हम भगवान की भक्ति करते हैं तो हम भटक रहे हैं भौतिक चीजों की आसक्ति में, तो वो हमें नहीं करना चाहिए, है ना। हमें नहीं भटकना चाहिए। देखिए ये जो हम जो भी कुछ कर, इस समय भोग कर रहे हैं ना, भोग रहे हैं, हमारा जीवन जिस भी प्रकार का है वो सब हमारे पिछले जन्मों के कर्म है। और ये जो चल रहा है इस समय आपके शुद्धिकरण का प्रोसेस चल रहा है। भगवान का नाम का स्मरण या जप या आप भगवत Gita का पाठ या पाठ पठन जो भी कर रहे हैं वो आपके शुद्धिकरण का प्रोसेस चल रहा है। और ये प्रोसेस अगर कंटिन्यू रहेगा तो हमारे जितने भी पापमय कर्म हैं, जितने जितने भी व्याधियां हैं, जितनी भी परेशानियां हैं, वो सब कट जाएंगी और भगवान का प्रेम प्राप्त करने में हमें बहुत ही ज्यादा सहायता होगी। तो क्या होगा कि हमारी सिचुएशन ऐसी होगी कि या तो हमारी भौतिक परिस्थिति चेंज हो जाएगी, या तो भौतिक परिस्थिति अगर चेंज भी नहीं हुई, जैसे अगर हमें लगता है कि मेरे लिए कष्ट है, जैसे मुझे लगता है कि मेरे लिए घर जो है ना छोटा है तो मुझे सुंदर और बड़ा घर मिलना चाहिए, अगर मेरा ये कष्ट है तो भगवान या तो उस भौतिक परिस्थिति को चेंज कर देंगे या मेरी की मन की स्थिति को चेंज कर देंगे और मुझे सुख और आनंद की अनुभूति होगी हर हालत में। तो ओवरऑल भक्त को क्या चाहिए? आत्म सुख चाहिए ना, तो भगवान वो उसे प्रदान करते हैं, चाहे वो भौतिक वस्तु को चेंज कर दे चाहे वो उसके मन को चेंज कर दे। तो भगवान वो सुख का आनंद हमें देंगे कि मतलब हम उनकी हम हमें वो आनंद, हालांकि आनंद नहीं होगा लेकिन भौतिक दृष्टि से हमारी वो इच्छा थी तो भगवान हमें उसमें भी सुख दिखा देंगे। तो होगा क्या कि हम जैसे कोई कष्ट आ गया तो उसमें से हमें ऐसे निकाल के ले जाएंगे भगवान की हमें कोई पता, हमें पता ही नहीं चलेगा कि हम इतने बड़े प्रॉब्लम में से निकल के आ गए हैं, है ना। अ, श्रील प्रभुपाद जी क्या कहते हैं कि जहाँ हमारी गर्दन कटनी होती है वहां केवल हमारी उंगली कट जाती है और हमें भगवान की भक्ति इतनी सुंदर तरीके से निकाल के लेके जाती है कि हमें पता ही नहीं चलता कि कौन हमारा संरक्षण कर रहा था। तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। अगर आप इस बात को ध्यान से सुन रहे हैं तो इसे समझने का प्रयास कीजिए और भगवान की भक्ति में बिना किसी देरी के अभी से लग जाइए। मामी पार्थ व्यापाश्रितम यो अपि, ये अपि स्यु पापयो न स्त्रियो वैश्यस्तथा शूद्रो ते आपयान्ति पराम गतिम। जो पा हे पार्थ, जो लोग मेरी शरण ग्रहण करते हैं भले, भले, भले ही वे निजन्मा स्त्री हो, वैश्य हो, व्यापारी हो, शूद्र हो, श्रमिक क्यों ना हो, वे परम धाम को प्राप्त करते हैं। तो भाई निजन्मा स्त्री क्या बोला गया यहाँ पे? एक्चुअली स्त्री निजन्मा नहीं है, ये पहले के शास्त्र या जो भी कुछ है, अ, स्त्री, अ, वर्ड इसलिए लगाया गया है यहाँ पे क्योंकि स्त्रियों को, अ, तपस्या का या फिर, अ, शास्त्रों का पहले के समय में अधिकार नहीं होता था, लेकिन वो भी भगवान कह रहे कि अगर मेरी भक्ति में आ जाते, क्यों अधिकार नहीं होता? क्योंकि उनको ना, अ, उनके सांसारिक जो घर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं, सब चीजें होती हैं, तो ये सब पूरा करने के लिए ये वो तो घर की जिम्मेदारियों को निभाती थी और जो पुरुष होते थे वो तपस्या करते थे। जितने भी आप शास्त्र उठा के देखोगे तो कर्दमा ऋषि हैं, वो तपस्या कर रहे हैं, माता देवहूति परिवार की सेवा कर रही हैं, है ना। ऐसे ही प्रसूति जो है वो क्या कर रही हैं, वो, अ, उम, परिवार को देख रही हैं। और जो, अ, वो है, उम, क्या है, दक्ष, दक्ष जो है वो, वो, वो तपस्या कर रहे हैं। तो ऐसे ऐसे आपको एग्जाम्पल्स बहुत देखने के लिए मिलेंगे। तो ये तब के लिए लिखा गया था, इसलिए इसे माइंड नहीं करना है आपको। और अभी तो आप ये देखिए ना कि जितनी भी माता जी हैं कितनी सुंदर तरीके से भक्ति कर रही हैं, तो हमारे लिए ये अलाउड नहीं होता और ये हम पर नहीं आता है। और निजन्मा उस स्त्री को नहीं कहा गया, जो स्त्री भगवान की भक्ति नहीं करती है उसको निजन्मा कहा गया है। जो स्त्रियां भगवान की भक्ति में लगी हुई हैं वो निजन्मा कभी हो ही नहीं सकती। वैश्य, व्यापारी, शूद्र, श्रमिक, ये सब क्या है, दूसरों की सेवा में अपने काम में ही लगे रहते हैं। आप ये देखो कि जो व्यापारी व्यक्ति होते हैं ना, अगर छोटा सा शॉपकीपर भी होगा ना, मुझे कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन जब तक घर में कोई बहुत बड़ा बवाल ना हो जाए या कोई, अ, स्वर्ग लोक ही ना सिधार जाए ना तब तक उसकी दुकान बंद नहीं होती। भगवान की भक्ति तो बहुत दूर की बात है, और वो भी कुछ थोड़ी से घंटे के लिए बंद हो जाएगी और उसके बाद वो शटर ऑन होगा और वो जाके अपनी दुकान में बैठ जाएगा, बारह बजे तक बैठा रहेगा। ऐसे ऐसे बहुत सारे शॉपकीपर्स हमारे यहाँ हैं, कभी भी जाओ इमरजेंसी में सारा सामान अवेलेबल है। तो उनको क्या करना है, उन्हें सिर्फ आना है, अपनी शॉप खोलनी है, पूरे दिन इसमें यहाँ पे काम करना है और चले जाना है। उनके लिए भगवान की भक्ति का कोई महत्व ही नहीं है। तो ऐसे लोगों को भी अगर मतलब भगवान की भगवान की शरणागत हो जाते हैं तो भगवान उनको भगवान के धाम को प्राप्त करते हैं। भगवान बहुत ज्यादा दयालु हैं। और अब बहुत ही इंपॉर्टेंट श्लोका है, मन मनावत भक्तो मादाजी माम नमस्करु माम वैश्यसी युक्ते त्वात्मान मानम मत पारायणम। मैं मैं अपने आ, मन को मेरे नित्य चिंतन में लगाओ, मेरे भक्त बनो, मुझे नमस्कार करो, मेरी पूजा करो, इस प्रकार मुझमें पूर्णतः तल्लीन होने पर तुम निश्चित रूप से मुझे प्राप्त करोगे। तो अभी भगवान क्या कह रहे हैं कि भगवान वो रास्ता बता रहे हैं कि अभी अब भक्ति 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 बहुत हो गया, वो भक्ति करनी कैसे है? वो भक्ति करनी है मादा जी मना मन मना मत भद भक्तो, मन मना भव मद भक्तो, अपने मन को नित्य चिंतन में लगाओ, किसके? मेरे, मेरे भक्त बन जाओ। मादा जी माम नमस्करूं, मुझे नमस्कार करो, मेरी ही पूजा करो, इस प्रकार मुझमें पूर्णतः तल्लीन हो जाने पर तुम निश्चित रूप से मुझे प्राप्त करोगे। तो अगर हम भगवत Gita के जो भक्ति योग के चैप्टर्स हैं उनको सार कहते हैं, तो भक्ति योग का चैप्टर नाइन उन चैप्टर्स का भगवत Gita के भक्ति योग का सार है। और भक्ति योग के चैप्टर नाइन के का भी जो सार अगर आपको मिला है तो वो किसमें है? वो इस श्लोका में। ये श्लोका मोस्ट इम्पॉर्टेंट श्लोका है और हमें हमेशा नित्य याद रखना चाहिए और भगवान की भक्ति में <clears throat> तत्पर रहना चाहिए। कुछ करें ना करें, सुबह उठकर भगवान को नमस्कार करें, सोने से पहले भगवान को धन्यवाद करें और कुछ माला जप कर लें, ताकि भगवान के को मतलब एक्चुअली आप किसी भी चीज के लिए करो या मत करो, भक्ति के लिए करो या मत करो, कम से कम इसी चीज के लिए कर लो कि भगवान आपने मुझे इतना सुंदर मनुष्य शरीर दिया, ये घर दे दिया, आश्रय दे दिया रहने के लिए, भोजन दे दिया मुझे खाने के लिए, वस्त्र दिए पहनने के लिए, बुद्धि दे दी है ना, ताकि मैं कॉलेज जा रहा हूँ, एजुकेशन ले रहा हूँ, और लोगों से मैं कितना अच्छा हूँ जिन लोगों के पास एक समय के पहनने के कपड़े भी नहीं है। आपको मैं एक रियल अभी घटना बताती हूँ। मैं टेंपल में गई थी, एकादशी का दिन था, मेरी गार्लैंड सेवा थी, तो मैं वहाँ पे गई हुई थी। तो वहाँ पे एक छोटी सी बच्ची आती है और वो बच्चा आके मुझे मतलब ऐसा लग रहा था कि जैसे ना उम, सच में जैसे कि उम, कोई जैसे मांगने वगैरह वाले बच्चे होते हैं, वो उस तरह का कोई बच्चा था, छोटी बच्ची थी वो। वो आई और वो एक सुंदर सा छोटा सा ब्लैंकेट लेके आई, बहुत बड़ा नहीं था, इतना सा ब्लैंकेट था, वो हाथ में लेके आई और बोली कि मैं ये भगवान के लिए लेके आई हूँ, ये रियलिटी मैं आपको बता रही हूँ। और उसने भगवान को वो ब्लैंकेट दे दिया, मतलब लेके आई थी। अभी वहाँ एक प्रभु जी बैठे थे, तो प्रभु जी को बहुत ज्यादा आइडिया नहीं था कि अभी क्या करना है क्या नहीं करना, वो समझ में नहीं आ रहा था उनको, तो वो मुझे बुला के ले गए कि माता जी ये बच्ची आई है, अभी क्या करना है। तो वो ब्लैंकेट हमने वहाँ पे, मैंने उससे पूछा पहले कि आप कहाँ से लाए हो, क्या लाए हो, तो उसने मुझे सारी चीजें बताई। फिर वो ब्लैंकेट हमने लेके रख लिया। मैंने देखा कि उस बच्चे ने स्वेटर नहीं पहना हुआ था, उसके पास इतने पैसे नहीं थे कि वो मतलब अपने लिए छोटी सी, बस मुझे ऐसा लग रहा है सात आठ साल की भी लड़की नहीं होगी वो, पाँच छह साल की एक छोटी सी बच्ची थी।
तो ऐसा लग रहा था <coughs> उसके पास अपने पास स्वेटर नहीं था, उसने एक टी शर्ट पहनी हुई थी। इतनी ठंड में जब हम दो दो स्वेटर्स पहनकर, जैकेट्स पहनकर, कैप लगाकर, सॉक्स पहनकर बैठे हैं, है ना, तब वो बच्चे के पास स्वेटर नहीं था और वो भगवान के लिए ब्लैंकेट लेके आई थी। बेशक वो छोटा सा था और बिल्कुल ब्रांड न्यू था, पॉली में पैक था। मैंने पूछा तुम किसी से चुरा के तो नहीं लाइन आए हो, तो उसने बताया नहीं, मैं अपने भाई से पैसे लेके मांग के तब लेके आई हूँ। वो शायद ना, मुझे ऐसा लगता है यहाँ पे ना बलून बेचती है वो बच्ची यहाँ पे, मुझे वो ही लग रही थी वो देखने में। तो क्योंकि मेरी बेटी है छोटी सी, तो मैं लेके जाती हूँ तो उधर छोटे से थोड़े बच्चे खड़े रहते हैं, वो बलून सेल करते रहते हैं, तो मुझे वो वही लगी। और उसने वो ब्लैंकेट भगवान की सेवा में दे दिया। जिसके पास अपने पास खुद कुछ स्वेटर नहीं है, वो भगवान के लिए ब्लैंकेट लेके आया। एकादशी के दिन मैंने उसको फिर प्रभु जी ने पूछा कि अभी क्या करना है, तो वो ब्लैंकेट मैंने रखवा दिया। मैंने कहा कि अभी माता जी प्रभु जी वगैरह आएँगे आप पूछिएगा। फिर उस बच्चे को मैंने खुद से ले जाके एक स्वेटर दिया और उसने पहना। मतलब अ, हम हालाँकि वो डेफिनेटली मैंने भगवान को सेंटर करके ही वो दिया, लेकिन मैं आपको भाव बता रही हूँ कि वो वो भगवान की भक्ति नहीं जानती, उसे ये नहीं पता कि भगवान कौन है क्या है। उसे पता है कि इस्कॉन मंदिर के बाहर प्रसाद मिलता है, शायद वो प्रसाद लेने आती होगी, या उसे पता है कि ये मंदिर है, इस्कॉन भी शायद वो जाने ना जाने, उसे पता है यहाँ ये भगवान है और ये मंदिर है और यहाँ मतलब सब लोग आते हैं और प्रसाद लेते हैं। किसी भी पॉइंट से वो बच्ची आई हो, वो जिसके पास अपने पास स्वेटर नहीं है वो भगवान को स्वेटर देने के लिए या ब्लैंकेट देने के लिए आ गई। वो भाव बहुत अलग था, बहुत ही अलग। मतलब आप इसे इसे कह सकते हैं कि सच में एकादशी का वो दिन था, इतना पवित्र दिन था, और कुछ ना कुछ तो रहा होगा कि उस उस सिचुएशन में वो उस बच्चे के मन में क्या भाव आया कि भगवान की भक्ति में आ गई। तो इसे भगवान की बहुत विशेष कृपा मानना चाहिए कि भगवान ने वो भाव उसके मन में दिया। तो हम सब लोग तो जितने समझदार हैं, हमें ज्ञान भगवान ने दिया है, बुद्धि दी है, सारी सुविधाएँ दी हैं, सब कुछ दिया है, उसके बाद भी अगर हम भगवान की भक्ति में ना जाएँ, खुद का मन हम भगवान में ना लगाएँ, भगवान को धन्यवाद ना कर पाएँ, भगवान को नमस्कार ना कर पाएँ, तो हमारा जीवन व्यर्थ है। हमारा जीवन तो सच में उस बच्चे से भी गया गुजरा हो गया कि हम भगवान को थैंक यू भी नहीं बोल सकते। चलो भगवान को, मैं कहती हूँ आपके पास पैसे नहीं है बहुत ज्यादा खर्च करने के लिए, तो भगवान के नाम का जप करने में कौन सा पैसा आपका खर्च होता है भाई? आप एटलीस्ट वो तो कर सकते हो ना भगवान। और देखो भगवान कितने दयालु हैं कि ये कह रहे हैं कि तुम मेरे नाम का अगर जप करोगे तो उल्टा वो ही हमारी सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे। तो भगवान तो वहाँ कोई चार्ज भी नहीं ले रहे हैं। भगवत गीता पढ़ाने में आपसे कोई फीस थोड़ा ना ली जा रही है, है ना। ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। भगवान के नाम का जप, भगवान के नाम का प्रचार हर जगह है। श्रील प्रभुपाद जी ने कभी भी ये नहीं कहा कि आप उसको चार्जेबल रखो या कुछ करो। कुछ जगह कुछ सर्विसेज होती हैं जिनको अरेंज करने के लिए कुछ पैसे लगते हैं, तो वहाँ पे वो चीजों के लिए शायद पैसे लिए जाते हो, लेकिन मतलब यहाँ इस्कॉन बेंगलुरु तो आपसे कुछ भी चार्ज नहीं कर रहा। तो सोचने वाली बात है कि भगवान की भक्ति अगर फ्री ऑफ कॉस्ट हमें मिल रही है, फिर भी हम भगवान की भक्ति को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे, तो हमसे ज्यादा मूर्ख और कौन होगा।
कोई भी नहीं ना। तो भगवान की कृपा को समझने का प्रयास कीजिए और भगवान की बताए, आप बोलोगे माता जी Youth Batch था, आपने बोला था और आप तो भक्ति में ले आए हमें। रियलिटी यही है कि हमारे जीवन का सार यही है कि हमें भगवान की भक्ति करनी है। नहीं करना चाहते तो एक अलग बात है। और यूथ को तो स्पेशली समझाया जाता है क्योंकि आप लोगों की एज तो इस समय डाइवर्ट होने की है बहुत ज्यादा। आप लोग भटकते हैं, आप लोग गलत रास्तों पर चले जाते हैं, पेरेंट्स परेशान होते हैं, मतलब इतने अच्छे बच्चे जो ड्रग्स के एडिक्ट हो जाते हैं, जो नशे में चले जाते हैं, स्मोकिंग करते हैं, ड्रिंक करते हैं, घर वालों को परेशान करते हैं। इतना मतलब ये जो एज है ना, ये बहुत ज्यादा संभालने वाली एज है। आप लोगों को तो अगर आप भक्ति में नहीं आए, अगर आपको भक्ति में नहीं लगाया तो कोई ना कोई अपने साथ किसी ना किसी एक्टिविटी में लगा लेगा। तो हमें तो आपको बहुत केयर करने की आवश्यकता है, है ना। तो आप सबका भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप सब भी भगवान की भक्ति में खुद को जोड़ कर रखें। उससे क्या होगा कि एक संरक्षण मिलेगा। किन का संरक्षण मिलेगा? श्रीमती राधा रानी का संरक्षण मिलेगा और आपके जीवन में कभी भी कुछ गलत नहीं हो पाएगा। तो आपको अपनी जिम्मेदारी निभानी है, हम अपनी जिम्मेदारी निभा रहे हैं, आपके पेरेंट्स अपनी जिम्मेदारी निभा रहे हैं, तो आपको भी ये काम करना होगा और एक शुद्ध भक्त भगवान का बनना होगा। और आपको भी फिर ये चल, आगे चल के जिम्मेदारी निभानी होगी ताकि और भी बच्चे भटके नहीं, है ना। तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ऊपर भी आ जाएगी, तो आपको भी ऐसा करना होगा ताकि हम भगवान का प्रेम प्राप्त कर पाए और जिन्होंने हमें सब कुछ दिया है हम उन्हें धन्यवाद कर पाए। ये श्लोका बहुत इंपॉर्टेंट है और मेरे मन में बात आई तो मैंने आपके साथ शेयर करी और वो रियलिटी थी। तो आप लोग अपने मन को भगवान की भक्ति में और प्रेम में लगाकर उस चीज को फील करने का प्रयास कीजिए। पता है भगवान जो है वो भाव है एक्चुअली। अगर आप थियोरेटिकल भगवत Gita को पढ़ते जाएंगे तो आपको शायद ये चीजें उस हिसाब से समझ में ना आए, लेकिन जब तक मन में भगवान के लिए प्रेम को नहीं लेके आएंगे तो आप इसका सार या जो इसका जो भाव है ना, वो जो समरी जो है उसको समझ नहीं पाएंगे। अगर इसे समझना है तो वो प्रेम को उत्पन्न करने का प्रयास आपको करना होगा कि भगवान भगवान है, उन्हें फील करना होगा। भगवान एक व्यक्ति है, भगवान कोई वस्तु नहीं है, भगवान एक व्यक्ति है। अगर आप भोग लगाने जाते हैं तो उनको पूरा रिस्पेक्ट दीजिए, उनको टाइम दीजिए उनके भोजन को ग्रहण करने का। ऐसे नहीं कि बस रखा और उठा लिया, ऐसे नहीं बस हाथ जोड़े और हो गया भगवान का भोग, ऐसे थोड़े ना। भगवान जब भोग लगा रहे होते हैं तो उनके वहां पे उस जगह पे किसी को होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि भगवान प्रसाद भोग ग्रहण कर रहे हैं। जब हम खाना खाते हैं हमें कोई डिस्टर्ब करे तो क्या अच्छी बात होती है? नहीं होती ना। हम कहते हैं अरे कॉल आ गया, अरे बाद में बात करूंगा, पहले मुझे खाना खाना है ना। तो हम ऐसा नहीं करते हैं। तो हमें क्या करना है भाई, भगवान को एक व्यक्ति मानना है और व्यक्ति मान के उनकी सेवा करनी है। जिस समय आप भगवान को व्यक्ति मान लोगे ना और अपना परम मित्र या अपना परम पिता मान लोगे ना, उस समय देखना भगवान का चमत्कार, भगवान आपकी लाइफ को कितना सुंदर बना देंगे। ये जीवन जो भौतिक जीवन है जिसे हम बार बार भौतिक भौतिक कह रहे हैं, भगवान का भक्तिमय जीवन हो जाएगा और बहुत ही सुंदर जीवन हो जाएगा। तो आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि भगवान को प्रणाम करें, भगवान को धन्यवाद करें और भगवान के नाम का जप करें और जीवन को सुंदर बनाएं। इस श्लोका से स्पष्ट है कि भौतिक जगत से छुटकारा पाने मात्र पाने का एकमात्र साधन कृष्ण भावनामृत है।
लेकिन कृष्ण तत्व को जानने के कारण, न जानने के कारण भाष्यकार कृष्ण को छिपाते हैं, उनको मन तथा शरीर से पृथक बताते हैं। यद्यपि यह कृष्ण तत्व के प्रति निरी अज्ञानता है, किंतु कुछ लोग जनता को भ्रमित भ्रमित करके धन कमाते हैं। तो लोगों को नहीं पता, पूरी इन्फॉर्मेशन उनके पास नहीं है, वो क्या करते हैं, वो अपनी अपनी मन मर्जी की व्याख्याएं छाप देते हैं और पैसे कमाना उनका उद्देश्य होता है। अतः मनुष्य को कृष्ण के अको के आदि रूप में मन को स्थिर करना चाहिए, उसे अपने मन में दृढ़ विश्वास करके पूजा में प्रवृत्त करना होना चाहिए। श्री कृष्ण ही परम है। कृष्ण की पूजा के लिए भारत में हजारों मंदिर है। कितने सौभाग्यशाली हम कि भारत में हमारा जन्म हुआ है और यहाँ कृष्ण भक्ति करने के लिए मंदिरों की टेंशन नहीं है, बहुत सारे मंदिर यहाँ पे हैं जहाँ पर भक्ति का अभ्यास किया जाता है। जब ऐसे अभ्यास हो रहा हो तो मनुष्य को चाहिए कि कृष्ण को नमस्कार करे, उसके अर्च विग्रह के सामने नतमस्तक नतमस्तक होकर मनसा वाचा कर्मणा हर प्रकार से प्रवृत्त होना चाहिए। मन वचन और कर्म से भगवान की पूजा करनी चाहिए। इससे वह कृष्ण भावना में पूर्णतः लीन हो सकेगा, इससे वह कृष्ण लोक जा सकेगा। उसे चाहिए कि कपटी भाष्यकारों के बहकावे में ना आए, उसे श्रवण करना, श्रवण कीर्तन आदि नवधा भक्ति पे प्रवृत्त होना चाहिए। शुद्ध भक्ति मानव समाज की चरम उपलब्धि है। तो श्रील प्रभुपाद जी क्या कह रहे हैं, खुद भी भक्ति कीजिए, औरों को भी भक्ति में लगाइए, भगवान के नाम का श्रवण और कीर्तन और स्मरण कीजिए। ऐसा करेंगे तो धीरे धीरे आप शुद्ध होंगे और शुद्ध होंगे तो भगवान की भक्ति आपके मन में बढ़ेगी, आपके परिवार में बढ़ेगी और लोगों को भी आप भक्ति से जोड़ेंगे। और ये जो सुंदर समाज है ये बहुत ही ज्यादा सुंदर बनते हुए अपने चरम लक्ष्य को प्राप्त कर लेगा, यानी भगवान श्री कृष्ण के प्रेम को प्राप्त कर लेगा। तो हमें क्या करना है, हमें भगवान की जो भक्ति है उसको प्राप्त करना है, भगवान के प्रेम को प्राप्त करना है, खुद भी उसमें कनेक्ट होना है और बाकी लोगों को भी जोड़ने का प्रयास करना है। तो इसी मैसेज के साथ ये चैप्टर यहीं समाप्त होता है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये अध्याय बहुत पसंद आया होगा। भगवान का दिव्य प्रेम और जितनी सुंदर सुंदर बातें आज हमने करी वो आपको समझ आई होंगी। आप कहीं ना कहीं हमारे मन में कुछ ना कुछ छोटा सा तो भगवान के लिए प्रेम होता ही है ना, किसी के में ज्यादा होता है, किसी के में थोड़ा सा कम होता है। कुछ लोग ज्यादा भगवान को मानते हैं, कुछ लोग कम मानते हैं, लेकिन आत्मा का जो स्वभाव है ना वो सेवा करने का स्वभाव है। तो हम किसी ना किसी की सेवा में उलझे हुए हैं, तो हम भगवान की सेवा अगर शुरू कर दें और भगवान से प्रेम अगर शुरू कर दें तो आप ये देखिए कि हम अपना ही बदला हुआ स्वरूप देखते हैं और भगवान का प्रेम प्राप्त कर पाते हैं। तो भगवान की सेवा कीजिए, भगवान का जितना अधिक से अधिक आप स्मरण कर सकते हैं वो कीजिए और अपने एक नए स्वरूप को देखिए जो एक्चुअल में हमारा था लेकिन हम भूले हुए हैं। बदले में भगवान का प्रेम प्राप्त कीजिए और उसका आनंद लीजिए। इसी मैसेज के संग इस चैप्टर को यहीं समाप्त करते हैं। कल मिलेंगे फिर से एक नए अध्याय में और जानेंगे भगवान का और सुंदर संदेश और प्रेममय संदेश भगवान ने हमें क्या दिया है, कौन सा मैसेज भगवान हमारे लिए भेज रहे हैं, इस बात को जानेंगे। तो फिर मिलते हैं कल नेक्स्ट चैप्टर में। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्ण।